Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो हम Letter writing कर रहे थे। Letter writing का पार्ट वन हमने देखा था, जिसमें हमने क्या देखा था कि किस तरीके से इनफॉर्मल मतलब personal letters, formal letters और business letters लिखे जाते हैं, उसका फॉर्मेट हमने देखा था और उसके एग्जाम्पल्स किए थे, जिससे हमें वो चीज़ क्लियर हो गई थी। उसके बाद मैंने आपको बोला था कि हम क्या करेंगे, उसके बाद हम एप्लीकेशन करेंगे और रेज्यूमे। तो रेज्यूमे जो है वो बिल्कुल रेज्यूमे वाले सेंस में नहीं था कि भाई रेज्यूमे का मतलब ये नहीं कि आपको बिल्कुल कोई जैसे जॉब के लिए अप्लाई करना है उस तरीके से नहीं। हम जॉब एप्लीकेशन, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर जॉब जो है वो कैसे लिखे जाती है, ठीक है, उसमें अपना बायोडेटा कैसे अटैच किया जाता है, वो सारी चीज़ें देखेंगे। तो आज आओ जल्दी से आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम सीखने वाले हैं how to write an application, ठीक है। एक एप्लीकेशन जो है वो कैसे लिखी जाती है, क्योंकि आपकी एप्लीकेशन आती है, है ना। तो अब यहाँ पे देखो format application to the principal का पहले पहली वही चीज़ टू द प्रिंसिपल, जो भी आपका स्कूल है वो अगर उसका कोई एड्रेस दिया हुआ है तो वो, और फिर उसकी जो भी सिटी वगैरह आप लिखना चाहो, मतलब जितना आपको क्वेश्चन में दिया है चाहे तो उतना लिख लो, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो और चीज़ें। उसके बाद स्पेस देना है, फिर डेट डालनी है, डेट का फॉर्मेट यही होना चाहिए, मंथ डेट और फिर ईयर, ठीक है। उसके बाद गैप देकर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट जैसे कि आप सपोज करो सबसे जो कॉमन चीज़ होती है, सबसे जो कॉमन एप्लीकेशन होती है वो होती है छुट्टी की एप्लीकेशन। तो आपका सब्जेक्ट क्या हो गया यहाँ पर, एप्लीकेशन फॉर लीव, ठीक है। ये आपने यहाँ टॉपिक डाल दिया। फिर आप एक गैप दोगे, उसके बाद सैल्यूटेशन दोगे। अब क्योंकि आप जो है आ, अपने टीचर को या अपने प्रिंसिपल को लेटर लिख रहे हो तो आप कैसे लिखोगे, रिस्पेक्टेड सर, अगर प्रिंसिपल मैम है तो रिस्पेक्टेड मैडम, ठीक है, आदरणीय करके आप लिखोगे, ठीक है। उसके बाद फिर आप गैप दोगे, उसके बाद आपका जो है पैराग्राफ होगा। पैराग्राफ में क्या होगा आपका कि आप एक तो रिक्वेस्ट करोगे छुट्टी की, उसके बाद आप बताओगे रीज़न कि भाई आपको छुट्टी क्यों चाहिए, ठीक है, और क्यों ये चीज़ ज़रूरी है, वो सारी चीज़ें आप अपने पैराग्राफ में लिखते हो। उसके बाद चाहो तो थैंक यू लिखो, थैंकिंग यू लिखो। फिर यहाँ पर वही सेम चीज़, योर्स फेथफुली, सिंसियरली, यही सब चीज़ें जो है आपको लिखनी है। और फिर उसके बाद आपका नाम और आपकी क्लास आप लिखोगे। बहुत सिंपल फॉर्मेट है, ठीक है। जैसे आप एक लेटर, formal letter लिखते हो, क्योंकि ये भी फॉर्मल ही है, है ना, वैसे ही आपको इसको भी लिखना है, बस हम इसको एप्लीकेशन का नाम दे देते हैं। तो बच्चे कंफ्यूज ना हो कि मैम लेटर और एप्लीकेशन में क्या डिफरेंस है, तो लेटर और एप्लीकेशन में कोई डिफरेंस नहीं है। formal letter भी ऐसे ही लिखे जाते हैं और एप्लीकेशन भी ऐसे ही लिखी जाती है, ठीक है। क्लियर हो गई, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, इसमें फॉर्मेट समझ आ गया। चलो अब अगर हम इसकी बात करें, अगर हमें मेडिकल लीव के लिए एक लेटर लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे। पहले हमने लिख दिया टू द प्रिंसिपल, ठीक है। प्रिंसिपल के बाद जो भी आपका स्कूल नेम है, अगर क्वेश्चन में गिवन है तो आप वो नेम डालोगे, नहीं गिवन है तो अपने स्कूल का डाल देना।
अपने स्कूल का एड्रेस डाल देना, उसके बाद गैप दे के डेट डालना, एग्जाम डेट डाल देना अपनी, ठीक है। फॉर्मेट यही होना चाहिए, पहले पूरा मंथ, फिर डेट, फिर ईयर, फिर गैप दे के सब्जेक्ट, क्योंकि आपका सब्जेक्ट क्या है, मेडिकल लीव के लिए आपको चाहिए, तो एप्लीकेशन फॉर मेडिकल लीव। उसके बाद गैप दे के रिस्पेक्टेड सर या मैडम, आप जो चाहो लिख सकते हो। आपका जो प्रिंसिपल है वो सर है तो सर, मैडम है तो मैडम। उसके बाद फिर से गैप दे के आप कैसे लिखोगे आप, I hope you are doing well, I am writing to inform you that I have been unwell and will not be able to attend school for the next few days. ठीक है, तो आपने कैसे बात की कि भाई पहले आपने उनको ग्रीट कर दिया कि भाई, अ, जो भी आप लिखना चाहो, चाहो तो ये लिख दो कि आशा करता हूँ या करती हूँ कि आप अच्छे होंगे और मैं आपको ये लेटर इसलिए लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ क्योंकि मैं जो है, अ, सही नहीं हूँ, तबीयत ख़राब है मेरी और मैं कुछ दिनों के लिए स्कूल अटेंड नहीं कर पाऊँगा या कर पाऊँगी। आपने वो चीज़ डाली। फिर आप जो है रिक्वेस्ट करोगे तो I would like to respect, uh, request a medical leave for the following days. अब जब जितने दिन से आप बीमार हो वो डाल दो, या फिर अगर आप पहले से लिख रहे हो, मतलब आप सपोज करो 15 को बीमार हो और आपको लग रहा है 2-3 दिन लगेंगे, तो 15, 16, 17 आपने ऐसे डेट डाल दी। ठीक है, I will be able to provide a doctor's note as proof of my illness. जब आप मेडिकल लीव लेते हो तो आपको मेडिकल या फिर डॉक्टर का नोट जो है वो लगाना होता है, तो आपने वो लाइन लिख दी। I would be grateful if you grant could grant me leave for the mention days. इसकी जगह आप सिंपल ये भी लिख सकते हो, kindly grant me leave for the mention dates. ठीक है, इसकी जगह आप ये भी लिख सकते हो फॉर दी मेंशन डेज। ठीक है, उसके बाद चाहो तो फिर थैंक यू लिख लो, थैंकिंग यू लिख लो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर yours faithfully, obediently, sincerely, truly, कुछ भी जो हमने formal letter लिखने में सीखा था वो लिखना है, अपना नाम डालना और अपनी क्लास डालनी है ताकि पता चल जाए हाँ भाई इस क्लास का अर्जुन वर्मा जो है वो उसकी छुट्टी की एप्लीकेशन है। ठीक है, तो इस तरीके से आप मेडिकल लीव के लिए एप्लीकेशन लिखते हो, जो बहुत ईजी है। अगर आपने formal letter का फॉर्मेट अच्छे से याद कर लिया है तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं होगी। समझ आ गया? चलो नेक्स्ट देखो। अब अगर आपको एप्लीकेशन लिखनी है कि आपको जैसे आपके भाई फादर अभी वेल नहीं कर रहे हैं या आपको कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है, तो उसके लिए जो है आप चाहते हो कि आपकी थोड़ी फ़ी जो है उसमें कमी हो जाए, है ना, तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन लिखनी है। तो आप कैसे लिखोगे? सेम वही चीज़, to the principal, school address वगैरह डाला, डेट डाली, डेट का फॉर्मेट ये है। बस अब यहाँ सब्जेक्ट में क्या चेंज हो जाएगा, एप्लीकेशन फॉर फी कंसेशन। ठीक है, फी कंसेशन वही वापस रिस्पेक्टेड सर या मैडम आपने लिखा, गैप दिया, I am writing to inform you that I am unable to afford the school fees and would like to apply for a free fee concession. देखो जब आप ये एप्लीकेशंस वगैरह लिखते हो ना तो आपको to the point simple short लिखना है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। तो आपने सीधा अपना लेटर लिखा कि भाई मैं ये लेटर आपको ये बताने के लिए लिख रहा हूँ कि भाई मैं जो है इस बार अपनी स्कूल फीस जो है वो, अ, पूरी नहीं दे पाऊँगा, तो इसलिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ फ़ी कंसेशन के लिए। The fees for the current academic year are 30,000. I would be grateful if you could grant me a fee concession of rupees 10,000, which would bring my fees to rupees 20,000. अब आपकी मर्जी है, अगर आपको क्वेश्चन में दिया गया कि भाई आपकी करंट फीस 30,000 है और आपको 10,000 का कंसेशन चाहिए, तब तो आप ये लिखोगे, नहीं है तो आप अपनी मर्जी से लिख सकते हो कि भाई इतनी फीस है, इतना कंसेशन चाहिए, जितनी मेरी फीस इतनी हो जाएगी माइनस होके। I am attaching a copy of my bank statement as a proof of my inability to afford the fees. Obviously भाई ऐसे तो सबकी फीस माफ़ होने से रही, तो आपने क्या किया कि भाई मेरा जो बैंक स्टेटमेंट है, मतलब मेरे फादर का जो बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट है, मैं वो यहाँ लगा देता हूँ ताकि आपको पता चले कि अभी फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा है। फिर वही thank you for your time and consideration, या फिर thanking you simple, yours faithfully, sincerely, truly, जो आपको याद रहे, और अपना नाम और अपनी क्लास आपको लिख देनी है। इस तरीके से फ़ी कंसेशन के लिए लिखी जाती है। उसके बाद अगर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट के लिए कि भाई आप जो है आपके फादर का कहीं ट्रांसफ़र हो रहा है किसी दूसरे शहर में, आपको भी वहाँ जाना है, उसके लिए नए स्कूल में एडमिशन लेने के लिए टीसी लगती है, उसके लिए लिखना है। सेम वापस से वही है, टू द प्रिंसिपल, स्कूल का नाम, एड्रेस, स्पेस देकर डेट, डेट का फॉर्मेट ये, स्पेस देकर एप्लीकेशन फॉर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, आप सब्जेक्ट में ये आ जाएगा। उसके बाद वापस गैप देके वही सैल्यूटेशन, रिस्पेक्टेड सर या मैडम जो भी है, ठीक है। I am writing to inform you that my parents have decided to move to another city and will I and I will have to leave, जो भी आपका स्कूल नाम है वो डाल दिया। तो मैं ये लेटर आपको ये इन्फॉर्म करने के लिए लिख रहा हूँ कि मेरे पेरेंट्स जो हैं वो दूसरे शहर में मूव कर रहे हैं और उनके साथ डेफिन ऑफ कोर्स मुझे भी मूव करना पड़ेगा, तो मैं ये स्कूल छोड़ा हूँ, अपने स्कूल का नाम डाला। I would like to respect a request a transfer certificate so that I can get admission to another school. मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मुझे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट दे दिया जाए ताकि मैं दूसरे स्कूल में एडमिशन ले सकूँ। I would be grateful if you grant me a transfer certificate. ठीक है, मैं आपका काफ़ी, अ, वो आभारी रहूँगा कि अगर आप मुझे मेरा ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट दे दें। वही वापस स्पेस दे के थैंकिंग यू या thank you for your time and consideration, फिर स्पेस दे के योर्स फेथफुली, ऑबीडिएंटली, ट्रूली, जो याद आ जाए, और इस, अपना नाम और क्लास, बस सिंपल। इस तरीके से आपको तीनों लेटर लिखने हैं। तीनों लेटर में डिफरेंस क्या था, सिर्फ आपका जो टॉपिक था, जो सब्जेक्ट था वो अलग था, बाकी फॉर्मेट वही था, और उसी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपने अपना पैराग्राफ लिखना है, ठीक है। और छोटा सा ही लिखना है, ज़्यादा बड़ी एप्लीकेशन नहीं होती है। ऐसे लिखना है कि एक पेज पे ही आपकी पूरी एप्लीकेशन आ जाए। क्लियर? अब अगर आपको यूँ बोल दिया जाए कि आपको प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखनी है for incorporation of change of name in the school records, मतलब आपको अपना नेम चेंज कराना है, ठीक है। एक हमने letter to the editor करा था जहाँ पे नेम चेंज किया था, अब उसमें और उसमें देखो डिफरेंस कितना है, बस यहाँ पे टू द प्रिंसिपल, स्कूल का नाम और एड्रेस डाला है, बाकी देखो चीज़ें वही हैं। डेट डाली आपने, ठीक है, subject change of name in school record, जो आपके क्वेश्चन में दिया है वही आपका सब्जेक्ट हो जाता है। फिर रिस्पेक्टेड सर या मैडम जो भी आपको लिखना है।
Most humbly and respectfully, I wish to say that I have changed my name from Ram Singh to Ram Singh Rathod. मतलब आपको थोड़ा सा सिर्फ अपना सरनेम चेंज करना है, तो आप जो है इन्फॉर्म कर रहे हो कि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने मेरा नाम राम सिंह से राम सिंह राठौड़ कर लिया है। I have got this change of name published in the national newspaper and this change of name has also done in been done in my Aadhaar card details. Obviously आप जब भी अपना नाम चेंज करते हो तो पहली चीज़ आपको न्यूज़पेपर में ऐलान करना होता है, जो कि letter to the editor वाले में हमने कर दिया था, वो रणविजय वाली चीज़ है ना। तो आपने यहाँ पर बता दिया कि भाई मैं न्यूज़पेपर में ये चीज़ ऑलरेडी कर चुका हूँ और मेरी आधार कार्ड डिटेल्स भी अपडेटेड हो गई हैं। I am a student of class 12th A. It is therefore requested that this change may kindly be incorporated in the official record of the school. आपने अपनी क्लास बताई कि भाई मैं ट्वेल्थ ए का स्टूडेंट हूँ और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऑफिशियल रिकॉर्ड में मेरा जो नेम का चेंज है वो हो जाए। I may be allowed to mention my name as Ram Singh Rathod in application form for the ensuring senior secondary board exams. ठीक है, क्यों भाई? क्योंकि अब एग्जाम्स होने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के, उससे पहले मेरा नाम अगर चेंज हो जाएगा तो मैं ये नाम लिख भी पाऊंगा और मुझे आगे डिफिकल्टीज भी नहीं आएगी। वापस वही थैंकिंग यू या thanking you in anticipation, yours obediently, आपने अपना नाम डाला और क्लास डाली और यहाँ काम आपका फिनिश। इतना ईजी है एप्लीकेशन लिखना, ठीक है, इतना इजी एप्लीकेशन लिखना आपके लिए। बस यहाँ डिफरेंस क्या था, क्योंकि आप अपना नाम जब न्यूज़पेपर में चेंज कराओगे तो वहाँ आपको अपनी सारी डिटेल्स डालनी पड़ेंगी ना, फादर का नाम, एड्रेस वगैरह। यहाँ पे आपको सिर्फ बताना है कि भाई न्यूज़पेपर में ऑलरेडी मैंने करा लिया है, है ना, अब बस आपको आपके रिकॉर्ड में चेंज करना है, ठीक है। इतना सा डिफरेंस है दोनों लेटर्स में, उसका आपको ध्यान रखना है। अब एप्लीकेशन फॉर जॉब लिखने के लिए आपको क्या करना है, उसका पहले यहाँ फॉर्मेट देखो कि भाई आपको जॉब के लिए एप्लीकेशन अप्लाई करना है, उसके लिए एप्लीकेशन, उसमें सबसे पहले आता है आपका एड्रेस, जो भी आपका नाम एड्रेस है वो डालोगे, ठीक है। उसके बाद डेट, डेट का फॉर्मेट आपको पता ही है। उसके बाद जिसको भी रिसीवर एड्रेस वगैरह डालोगे, उसका अगर नाम है, उसका कोई डेजिग्नेशन है वो डालोगे, कंपनी का नेम डालोगे, उसका एड्रेस डालोगे, क्योंकि आप किसी कंपनी या स्कूल वगैरह में ही अप्लाई करोगे ना जॉब के लिए, तो आप वो सारी चीज़ें यहाँ पर डालोगे। फिर स्पेस देके सब्जेक्ट डालोगे। अब सब्जेक्ट में आपको जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वो डालोगे। जैसे यहाँ पर सपोज करो मैं जो एग्जाम्पल ले रही हूँ वो है कि भाई एक रेस्टोरेंट है, उसमें चीफ शेफ की जगह खाली है, तो आपने उसके लिए अप्लाई किया है, तो application for the post of the chief chef, ठीक है। इससे क्या होगा, पढ़ने वाले को पता चल जाएगा हाँ भाई इस इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। फिर वही simple salutation, dear sir, dear ma'am या डियर मैडम, जो भी आपको लगता है बंदा जो भी जेंडर का है वो आपने लिख देना है। उसके बाद आप अपना पैराग्राफ शुरू करोगे। This is with reference to the advertisement published in the esteemed daily The Hindu on May 20. I am Anand. I have completed my MBA in hotel management. ठीक है, अब क्या हुआ यहाँ पर, क्योंकि ऑब्वियसली आप किसी कंपनी में या होटल में अप्लाई कर रहे हो, सॉरी।
किसी रेस्टोरेंट या होटल में अप्लाई करोगे तो आपको एमबीए या होटल मैनेजमेंट की नीड होगी। तो आपने क्या बताया कि भाई ये जो मैंने जो है कहाँ से आपका एडवर्टीज़मेंट देखा था, हिंदू टाइम्स वाला न्यूज़पेपर है या द हिंदू न्यूज़पेपर है उसमें से, और आ, मैंने जो है आपने क्वालिफिकेशन देनी है, फिर अपनी अपना नाम देना है कि भाई मेरा नाम आनंद है, मैंने एमबीए कर रखा है होटल मैनेजमेंट में। आपने यहाँ अपनी क्वालिफिकेशन दे दी, आ, बता दिया कहाँ से, फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, ये यहाँ आएगा, ठीक है, ये कंटिन्यू चलेगा, ये थोड़ा सा यहाँ पर गलती हो गई है मुझसे। I intend to apply for the post of chief chef in your esteemed organization. तो आपने क्या किया, पहले अपना नाम दिया, फिर अपनी क्वालिफिकेशन दी। आपने क्वालिफिकेशन कहाँ से दी वो मैंडेटरी नहीं है, चाहो तो डालो, नहीं डालना तो मत डालो। उसके बाद जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उसके बारे में डाल दो। Please find enclosed my biodata for the said purpose, ठीक है। इसके साथ मैंने अपना बायोडेटा भी अटेस्ट कर दिया है। I am hard working, honest and punctual. मैं काफ़ी मेहनती, काफ़ी ईमानदार और पंक्चुअल हूँ, मतलब डेली बेसिस पे मैं आ सकता हूँ। I assure you that I shall work with full devotion and sincerity. मैं आपको ये अश्योर करता हूँ कि मैं फुल डिवोशन और सिंसियरिटी के साथ अपना काम करूँगा। In anticipation of an early response, ठीक है। आपने इस तरीके से लिखा योर्स ट्रूली और आप अपना नाम डाल दोगे। बस इतना सिंपल तरीके से आपने क्या किया यहाँ पर, वो अपना एक एप्लीकेशन के लिए डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जॉब एप्लीकेशन, यहाँ तो क्या था कि आपको मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, लेकिन क्वेश्चन कैसे आएगा और उसके बेसिस पे कैसे आपको लिखना है वो देखो अब। तो यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास कि Bal Vidya public school Bhilai urgently requires a post graduate teacher to teach political science for which they have placed an advertisement in the Hindu Bhilai Express. तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि भाई बाल विद्या पब्लिक स्कूल जो है भिलाई का, उसको अर्जेंटली एक टीचर चाहिए जो पॉलिटिकल साइंस पढ़ाए, ठीक है। और उन्होंने एडवर्टीजमेंट कहाँ डाला है, भिलाई एक्सप्रेस में डाला है। यू आर संजय, लड़का है तो संजय, लड़की है तो संजना शर्मा। फ्रॉम एड्रेस डाला है आपने अपना 21 Vasant Marg Bhilai. Draft a letter including a CV, apply for the advertised post, ठीक है। आपको क्या करना है, अपने बायोडेटा के साथ एक लेटर ड्राफ्ट करना है। आपको एड्रेस दिया हुआ है, नाम दिया हुआ है। सबसे पहले हम क्या डालते हैं, सेंडर्स एड्रेस डालते हैं। सेंडर्स एड्रेस क्या दिया हुआ है हमें, 21 वसंत मार्ग भिलाई, वही आपने डाल दिया। स्पेस देके फिर हम डेट डालते हैं। डेट का फॉर्मेट यही होता है, आप अपने एग्जाम की डेट डाल देना। उसके बाद आपने लेटर लिखना है तो रिसीवर एड्रेस डालना है। तो ऑब्वियसली आप किसी स्कूल में अप्लाई कर रहे हो तो वहाँ के प्रिंसिपल को ही लिखोगे क्योंकि वही अपॉइंट करेगा। तो the principal Bal Vidya public school Bhilai, उसका पूरा हमने डाल दिया, स्कूल का नाम एड्रेस डाल दिया। अगर कोई कंपनी होती उसका कोई यहाँ पे कोई जैसे सेक्रेटरी वगैरह होता तो द सेक्रेटरी, जो भी कंपनी होती उसका नाम और उसका एड्रेस, इस तरीके से डालते हैं। फिर सब्जेक्ट डालोगे, किस लिए अप्लाई कर रहे हो, application for the post of a post graduate teacher, है ना, यही था यहाँ पर, हमें इसीलिए अप्लाई करना था, हमने वही सब्जेक्ट डाल दिया। फिर सर या मैडम जैसा भी आपको जो लगे वो लिखना है।
उसके बाद in response to your advertisement in the Bhilai Express, ये आपको दिया हुआ था कि भाई आपने जो स्कूल है उसने अपना एडवर्टीजमेंट डाल रखा है भिलाई एक्सप्रेस में, तो आपने वो डाला कि भाई उसके रिस्पॉन्स में जो आपने डाल रखा था आप डेट डाल देना कि भाई इस टाइम का आपका था, कुछ भी डेट डाल देना, जो भी आपके एग्जाम डेट हो उससे पंद्रह दिन पीछे की डेट डालना, ठीक है, डाल दी। For the post of a political science teacher, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस टीचर चाहिए उसकी पोस्ट के लिए, in your renowned school I wish to offer my candidature, ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है line I wish to offer my candidature, इसका मतलब है कि भाई मैं अपना नाम जो है आपको दे रहा हूँ ताकि आप मुझे, अ, इलेक्ट कर सको या वो कर सको, हायर कर सको, ठीक है। I am enclosing a copy of my biodata for your personal and sorry perusal and kind consideration. मैं इस लेटर के साथ अपना बायोडेटा अटैच कर रहा हूँ। देखो अभी मैं बायोडेटा भी बताऊंगी कि किस तरीके से लिखना है आपको, ठीक है। I am available for the interview on any day of your convenience. आप जिस दिन बुलाएंगे मैं उस दिन इंटरव्यू के लिए हाजिर हूँ। Uh, if given a chance to serve you, I assure you that I shall work with utmost sincerity and dedication up to your satisfaction. इतना ध्यान रखना, जब भी कोई जॉब वाला लेटर अगर या एप्लीकेशन आपको लिखने को आ जाए तो आप ये वाली लाइन जो है वो याद रख लेना, है ना, कि I assure you that I shall work with utmost sincerity, या फिर वो जो पहले वाली लाइन थी, है ना, जो पहले वाला हमने पढ़ा था, I assure you that I shall work with full devotion and sincerity, ये वाली लाइन आप याद रख लो अगर एप्लीकेशन फॉर जॉब आती है किसी भी तरीके की, है ना। तो एंड में आपको इस तरीके से एंड करना है, फिर वही थैंक यू या थैंकिंग यू योर्स फेथफुली, लड़का है तो संजय शर्मा, लड़की है तो संजना शर्मा, ठीक है। ये तो हो गया आपका यहाँ पे लेटर एंड। इसके बाद आपको बायोडेटा अटैच करना है, तो आप इसी के नीचे से आपका बायोडेटा अटैच करोगे, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास जगह नहीं है, मैंने नेक्स्ट उस पर लिखा है, लेकिन आपको इसके नीचे ही स्पेस दे के शुरू करना है, ठीक है। तो कैसे लिखा आपने, बायोडेटा, नेम, लड़का है तो संजय, संजय शर्मा, लड़की है तो संजना शर्मा, फादर का नेम डाल देना, आपकी मर्जी से कुछ भी डाल देना, डेट ऑफ बर्थ डालनी है आपको डाल देना, ठीक है। एड्रेस जो आपको दिया हुआ है वह डालना है, फ़ोन नंबर ऐसे करके एक्स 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 कर देना, ठीक है। उसके बाद ईमेल डाल देना कुछ भी बना के, ठीक है। मैरिटल स्टेटस डाल दिया, सिंगल, अगर आपको, अ, मैरिड डालना है तो मैरिड डाल देना, आपके ऊपर डिपेंड करता है। और एज डाल दिया आपने, जो भी आपने यहाँ पे जो डेट ऑफ बर्थ दी है ना उस हिसाब से एज काउंट करके यहाँ लिखना, ऐसा नहीं यहाँ पे कुछ और डाला यहाँ पे कोई और डेट डाल दी, अ, ईयर डाल दिया काउंट करके गलत, ठीक है, इसका ध्यान रखना। अगर आ जाए कि बायोडेटा के साथ लेटर लिखना है तो आपको ये सारी चीज़ें बायोडेटा में लिखनी है। इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर जॉब लिखा जाता है, बहुत इजी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो क्लास है वो हम यहाँ ख़त्म करते हैं। उसके अलावा आज का होमवर्क है आपका, क्योंकि letter writing इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए हैं, दोनों करने हैं। पहला है कि आप अगर लड़की है तो सुमन, लड़के हो तो Sudeep, you live at सेक्टर 70 उदयपुर आपको एड्रेस दिया हुआ है। Write a letter to the editor of Times of India New Delhi about banning plastic bags. ठीक है कि भाई प्लास्टिक बैग्स जो हैं वो बंद होने चाहिए, उसके लिए आपको letter to the editor लिखना है। सेकंड आपको दिया है कि भाई एप्लीकेशन लिखनी है प्रिंसिपल को, requesting him to grant you full fee concession. देखो अभी तक क्या था, तो उसमें सिर्फ 10,000 माफ़ कराए थे, आप चाहते हो पूरी फीस माफ़ कराना, ठीक है, उस तरीके का आपको लेटर लिखना है। ठीक है, तो एक तो आपको क्या करना है, letter to the editor करना है, एक आपको एप्लीकेशन करना है, क्योंकि ये मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस है जो आते हैं letter writing के एग्जाम में, इसलिए मैंने ये दो क्वेश्चन आपको दिए हैं। तो ये आपका होमवर्क है, ये करके आप मुझे या तो Ashish sir वाली आईडी पे, जो हमारी Ashish Singh Lectures वाली आईडी है उस पर टैग करोगे, या फिर मदीहा खान एएसएल पे आप टैग करोगे, बट ये होमवर्क आपको करना है। क्लियर है? तो इसी के साथ हमारी जो आज की क्लास है वो हम यहाँ फिनिश करते हैं। आई होप सब अच्छे से क्लियर हो गया होगा। देखो फॉर्मेट याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि टॉपिक तो आपको कुछ भी मिल सकता है, फॉर्मेट अगर याद है ना तो बॉडी में आप अपने हिसाब से दो चार लाइन तो लिख ही लोगे। ठीक है, तो ध्यान रखना इस चीज़ का। आज की क्लास यहाँ फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.